दोस्तों, जब आपसे ये पूछा जाता था पहले कि Uttar Pradesh का रिकॉग्निशन कैसे किया जाए, तो लोगों का खास करके जवाब होता था कि जहां पर से सड़कें खराब होना शुरू हो जाए वहां से Uttar Pradesh शुरू हो जाता है, जहां पर से गरीबी शुरू हो जाए, माफिया राज शुरू हो जाए, क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स शुरू हो जाए, वहां से Uttar Pradesh शुरू हो जाता है। पर दोस्तों, yogi adityanath के आने के बाद, बीजेपी के होल्ड करने के बाद ऐसा क्या हो गया कि Uttar Pradesh 360 डिग्री टर्न अराउंड कर गया। एक टाइम ऐसा था जब yogi adityanath को किसी वजह से 10 दिन के लिए जेल जाना पड़ा था और जब वो उस बात को पार्लियामेंट में रख रहे थे तो वो रो रहे थे। और आज स्थिति ऐसी आ गई है कि जो योगी एक टाइम पे रो रहा था, आज वो माफियाओं को, गलत गलत पॉलिटिशियंस को रुला रहा है। तो उस रुलाने की वजह क्या है, उस डेवलपमेंट की वजह क्या है, आज हम लोग इस वीडियो में उसी चीज की एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों, होता क्या है, कांग्रेस अगर शुरू से बात करें तो 1947 से लेकर के 1980s, 1990s तक कांग्रेस चरम सीमा पर थी। चरम सीमा पर कहने का क्या मतलब है कि कांग्रेस की डबल इंजन सरकार थी, अगर आ, उसको एक शब्द में बोला जाए तो। बट 1980s, 1990s तक आते आते क्या हुआ कि कांग्रेस की पॉपुलैरिटी घट गई। अब कांग्रेस की पॉपुलैरिटी घट गई तो हुआ क्या, जब कांग्रेस की पॉपुलैरिटी घटी तो एक वैक्यूम क्रिएट हुआ, एक पॉलिटिकल वैक्यूम क्रिएट हुआ। अब इस पॉलिटिकल वैक्यूम को भरेगा कौन? तो इस पॉलिटिकल वैक्यूम को भरने के लिए जो उभरे हैं वो थे रीजनल पार्टीज, वो थी रीजनल पार्टीज। अब रीजनल पार्टीज के साथ प्रॉब्लम क्या थी कि एक तो ये नई पार्टीज थी, दूसरी ये छोटी पार्टीज थी। तो जो कांग्रेस या बीजेपी जैसी बड़ी-बड़ी पार्टियां थी उसके सामने ना तो ये इकोनॉमिकली सस्टेनेबल थी, सस्टेन कर सकती थी, ना मैन पावर के हिसाब से सस्टेन कर सकती थी। तो अब क्या हुआ, इनकी पॉपुलैरिटी धीरे-धीरे बढ़ने लगी। अब देखो, इंडियन सोसाइटी का, इंडियन कल्चर का एक बेसिक फैसेट है जिसको हम लोग कहते हैं रिलीजन और कास्ट, ठीक है, रिलीजन एंड कास्ट। अब रिलीजन एंड कास्ट के वजह से क्या हुआ, इनकी पॉपुलैरिटी स्क्यूड होने लगी, मतलब एक तरीके से एक तरफा बढ़ने लगी। जैसे मान लो अगर कोई नेता यादव समाज का है तो उसकी पॉपुलैरिटी यादव समाज में बहुत ज्यादा बढ़ने लगी, ठीक है। तो ऐसा क्या होने लगा, जो पॉपुलैरिटी थी वो स्क्यूड होने लगी। अब देखो होता क्या है, इन रीजनल पार्टीज के पास ना तो मैन पावर होता है ना तो पैसा होता है। तो अब इलेक्शन के लिए तो इनको दोनों चाहिए। इन्होंने क्या करना स्टार्ट किया, इन्होंने यूज, इन political parties ने यूज करना शुरू कर दिया किनका, जो लोकल गैंगमैन है, मतलब जो लोकल माफियाज हैं, जो लोकल गुंडे हैं। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों करना उन्होंने स्टार्ट कर दिया, क्योंकि इन माफिया के पास पैसे भी हैं, मैन पावर भी है, एक होल्ड भी है जनता में। उस होल्ड को दूसरे शब्दों में डर कहा जाता है, ठीक है। तो ये तीनों चीजें हैं। अगर आ, अगर आपको इनमें से किसी भी माफिया का सपोर्ट मिला हुआ है आपकी पॉलिटिकल पार्टी को, तो आपको वोट मिले ना मिले, ये माफिया बूथ कैप्चरिंग करवा करके वोट डलवा देते थे।
तो ये सब सिचुएशन यूपी में आने लगी थी 1980s 1990s में। अब देखो होता क्या है कि ये सिचुएशन काफी दिनों तक चली अनटिल एंड अनलेस 2017 में yogi adityanath आए। तो हम लोग क्या करेंगे, ऑब्जेक्टिवली निष्पक्ष होकर के फैक्ट्स के बेसिस पर एक एनालिसिस रखेंगे कि किस तरीके से यूपी जो है एक अंडर डेवलप्ड स्टेट से, एक बीमारू स्टेट से एक डेवलप्ड स्टेट के तरफ चला गया। तो दोस्तों होता क्या है, हुआ क्या था कि यूपी था, यूपी में कुछ गनमैन, कुछ कॉनमैन, कुछ माफियाज, जैसे आपको यहां पर दिख रहा होगा अतीक अहमद, political parties ने क्या किया, इन सब का सपोर्ट लेना शुरू कर दिया। इन सब का सपोर्ट लेने, लेने के वजह से क्या हुआ कि यूपी का लॉ एंड ऑर्डर काफी ज्यादा खराब हो गया। आ, आपको बता देते हैं कि 160 क्रिमिनल केसेस थे अतीक अहमद पे, ठीक है। अतीक अहमद के फैमिली को, अतीक अहमद के बेटों पर, अतीक अहमद के खुद के ऊपर बहुत सारे केसेस थे। इसके बावजूद उनको पॉलिटिकल पार्टी ने शरण दी, ठीक है। एक बार तो ऐसा हो गया था कि अतीक अतीक अहमद जेल में थे, जेल से ही उन्होंने इलेक्शन लड़ने का सोचा। अब इसके लिए उन्होंने क्या किया, बेल के लिए अर्जी डाली कोर्ट में। अतीक अहमद के डर के वजह से 10 जजेस पीछे हट गए, बोले कि भाई हम इस केस हियरिंग को नहीं रखेंगे। सिमिलर केस है, अब इन सब के जीवनी पे हम लोग नहीं जाएंगे, बट सिमिलर केस मुख्तार अंसारी का है, ठीक है। और अभी आपने कुछ दिनों पहले एनकाउंटर सुना होगा विकास दुबे का, ठीक है। ये सारे एक ही टाइप के लोग थे और कुछ और कहीं ना कहीं पॉलिटिकल पार्टी से ये सारे जुड़े हुए थे। लॉ एंड ऑर्डर तो खराब था ही, लॉ एंड ऑर्डर के साथ साथ कई और सारी चीजें खराब थी। अब देखो, जैसे मैं कुछ चीजें आपको बता रहा हूं कि लॉ एंड ऑर्डर खराब है, ए, हाँ, तो अब मैं आपको बता रहा हूं कि लॉ एंड ऑर्डर खराब है। अब जब लॉ एंड ऑर्डर खराब होगा ना तो इसका डोमिनो इफेक्ट पड़ेगा। डोमिनो इफेक्ट पड़ने का क्या मतलब है कि भाई लॉ एंड ऑर्डर से रिलेटेड जो भी सारी, जितनी भी सारी चीजें होंगी वो सब खराब होगी। अब लॉ एंड ऑर्डर से रिलेटेड कौन-कौन सी चीजें होती है, तो देखो बिजनेस का आना बंद हो जाएगा। जब बिजनेस का आना बंद हो जाएगा तो इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी। जब इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी तो एम्प्लॉयमेंट खत्म हो जाएगी। आपको आगे स्लाइड में पता चलेगा कि यूपी में जो लेबर की जो प्रोडक्टिविटी थी वो घट गई थी, ठीक है ना, वो क्या हो गया था, वो घट गया था। तो एम्प्लॉयमेंट कम, अब एम्प्लॉयमेंट कम होगा तो स्टेट जीडीपी भी खत्म हो जाएगा, माइग्रेशन चालू हो जाएगा। और अगर आपके पास बेसिक नॉलेज सोशियोलॉजी सोसाइटी की होगी तो आपको यह पता रहेगा कि जब एम्प्लॉयमेंट जिस भी समाज में कम होता है वहां पर क्राइम रेट बढ़ जाता है, ठीक है, क्राइम रेट बढ़ जाता है। अब क्राइम रेट दो तरीके का होता है, एक तो आप देखो कि मर्डर, किडनैपिंग, रेप ये सब हो गया। दूसरा क्या होता है, <coughs> सॉरी, करप्शन।
जो पहले टाइप का क्राइम रेट था, मर्डर का, किडनैपिंग का, स्मगलिंग का, वो सब मैंने आपको पिछले स्लाइड में दिखाया। एक सोपतीगंज नाम का एक जगह है मेरठ में, वहां पर क्या होता था कि पूरे देश भर में से जितनी गाड़ियां चुराई जाती थी वो सब वहां कटने के लिए जाती थी। आधे घंटे में ऐसा हो जाएगा ना, मतलब आपके गाड़ी को इतना ज्यादा रिफॉर्म कर दिया जाएगा कि गाड़ी मिलने, गाड़ी आपको कभी मिलेगी ही नहीं। तो वो चोरी का हब था। तो ऐसे केसेस तो चलते ही रहते थे, बट करप्शन जैसे केसेस भी चलते थे। अब करप्शन कौन कर सकता है, आप खुद सोचो, पॉलिटिशियन और ब्यूरोक्रेट्स मिली भगत होती थी, बिजनेसमैन की मिली भगत होती थी। तो इस वजह से क्या होता था कि नेशनल रूरल हेल्थ मिशन का स्कैम हुआ जिसमें काफी ज्यादा लोग मारे गए, जिसमें काफी ज्यादा लोग मारे गए। ये करप्शन स्कैंडल था, ये जो था ये करप्शन स्कैंडल था और ये 100 बिलियन डॉलर का था, ठीक है, सॉरी 100, ये इंडियन आईएनआर में 100 बिलियन था, यूएस का डॉलर 1.3 बिलियन में था, ये 1.3 बिलियन डॉलर पर था ये। तो ये काफी बड़ा नंबर है और इसमें टॉप पॉलिटिशियंस और ब्यूरोक्रेट दोनों शामिल थे, ठीक है। अब देखो होता क्या है, ये योगी जी के पहले की कहानी थी। कहानी कुछ ऐसी थी कि हर जगह से ट्यूमल्टुअस सिचुएशन थी। अब क्या होता है, योगी जी आते हैं और योगी जी क्या करते हैं, तीन हिस्से को, तीन हिस्से पर अपनी पकड़ बनाते हैं। पहला क्या करते हैं, लॉ एंड ऑर्डर को इंप्रूव करने की बात वो करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट की बात करते हैं। उसके बाद वेलफेयर पर वो फोकस करते हैं। ये तीनों साथ में चलता है। हालांकि योगी जी जाने जाते हैं अपने प्रोवोकेटिव हिंदू आइडियोलॉजी और स्टॉन्च हिंदू स्टेटमेंट के वजह से, बट ये स्टेटमेंट भी जस्टिफाइड हो जाता है जब खास करके मेजॉरिटी कम्युनिटी, जिसको आप हिंदू कहोगे, ये हिंदू मुस्लिम की बात नहीं हो रही है, बट अगर आप यूपी के आंकड़ों को देखोगे ना, अभी हम लोग देखेंगे तो बीजेपी के पहले इनके ऊपर ना खुलेआम, मतलब जो अत्याचार जिसको कहा जाता है वो होता है। इवन कि बीजेपी के हिंदू हिंदू पॉलिटिकल लीडर को सरेआम गोली मार दी गई थी, अंसारी ने मारी थी, जो हमने सेकंड स्लाइड में देखा ना, मुख्तार अंसारी, इसने मारा था कृष्णानंद राय को। तो बेसिकली क्या होता है कि ये सब सारी चीजें चल रही थी उसके पहले, बट योगी जी ने क्या किया, तीन पिलर को पकड़ा और इन तीन पिलर्स को इंप्रूव करने की बात करी। लॉ एंड ऑर्डर को इंप्रूव करने के लिए उन्होंने क्या किया, तो भाई लॉ एंड ऑर्डर को इंप्रूव करने के लिए उन्होंने सबसे पहले क्या किया कि जो हिट लिस्ट होती है, गुंडों की हिट लिस्ट उन्होंने बनाई। उन्होंने 60 टू 65 जो हिट लिस्ट होती है उसको बनाया और एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद उनका एनकाउंटर करवा डाला या करवा डाला या हो गया जो भी हो, तो वो उस तरीके से उन्होंने उसको खत्म किया। पुलिस को ज्यादा एम्पावर किया। पहले के टाइम पर क्या होता था, जैसे मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, स्क्यूड चीजें होती थी। स्क्यूड मतलब कि एक कास्ट है, अगर यादव समाज है तो यादव समाज क्या करेगा, अपने यादव समाज के लोगों को पुलिस में भर्ती करवा, यह भी बहुत बड़ा स्कैम था। ये आज भी बिहार, यूपी, छत्तीसगढ़ जैसे छोटे-छोटे इलाकों में ये होता है। तो वहां पर क्या होता था कि भर्तियां निकल गई, कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी है दूसरे कास्ट से है, तो उसने क्या किया, उस कास्ट के लोगों को एनरोल कर दिया कि भाई अब सिपाही ये बनेंगे, हवलदार ये बनेंगे, दरोगा ये बनेंगे। बट क्या हुआ, जैसे ही पॉलिटिकल पार्टी बदली दो साल तीन साल के बाद, कास्ट बदला, तो जिस कास्ट की पॉलिटिकल पार्टी आई उन्होंने इस भर्ती को नलीफाई कर दिया, अब उनके कास्ट के लोग आएंगे। इस वजह से क्या होता था, पुलिस के पास एक स्टेबिलिटी नहीं रह पाती थी। योगी जी ने इस चीज को बंद कर दिया, ठीक है, योगी जी ने इस चीज को बंद कर दिया और पुलिस पर्सनल को डबल कर दिया ताकि जो पुलिस है वो जनता के लिए अवेलेबल रहे। अब देखो अब क्या होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम लोग बात करते हैं, जैसे एक इस इंफ्रास्ट्रक्चर की हमने बात करी थी, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, आजादी के 70 साल बाद, ठीक है, आजादी के 70 साल बाद तक यूपी के पास बस एक एक्सप्रेस वे था, एक ही एक्सप्रेस वे था, ठीक है, बस एक एक्सप्रेस वे था। आज इसके जो, आज इसका नंबर काफी गुना बढ़ गया है, ये 22 के आसपास है। अब देखो होता क्या है कि बेसिकली एक तो, एक तो जो, अ, यूपी था वो इकोनॉमिक लेवल पर भी बहुत पीछे था, बीमारू स्टेट में काउंट होता था यूपी। यूपी कहां काउंट होता था? यूपी बीमारू स्टेट में काउंट होता था। यूपी पूरे देश में जितना इसका एरिया है, नोएडा जैसा जगह ये रखता है, जितनी इसकी पॉपुलेशन है, उस हिसाब से देश में ये नाइन्थ से नौवें दसवें पोजीशन पर था इकोनॉमी के लेवल पर। बट आप एक बात बताओ, ये, ये नंबर काफी सही नहीं था, बट योगी जी के आने के बाद ये देश में दूसरे नंबर पर पहुंच गया है। और जो कभी बीमारू स्टेट कहा जाता था वो रेवेन्यू सरप्लस स्टेट कहा जाने लगा, वो रेवेन्यू सरप्लस स्टेट कहा, अ, कहला, कहला जाने लगा। बाईस पॉइंट अट्ठावन लाख करोड़ का बजट सरप्लस दिखा करके, बजट का वो दिखा करके। अब उसके बाद देखो क्या होता है कि यहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर आप बात करो तो रोड एक्सप्रेसवे तो नहीं था, इवन एयरपोर्ट्स भी नहीं थे। और जैसा मैंने आपको पिछले स्लाइड्स में बताया कि पिछ-, इसका डोमिनो इफेक्ट होता है, अगर आपका, आपका लॉ एंड ऑर्डर सही नहीं है तो उससे कैसे क्राइम जाता है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता है, पॉवर्टी बढ़ता है, ये स्क्यूड डेवलपमेंट होता है, ये सब मैंने आपको दिखाया, क्रिमिनल, क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, ये सब कुछ दिखाया। वही चीज यहां पर भी है कि जो 21% से 2017 से 20 में बस 30 साल में, सॉरी 3 साल में जो एफडीआई है वो 21% बढ़ा है। पहले के टाइम पर क्या होता था, यूपी में कैश ऑन डिलीवरी लोग नहीं देते थे, अमेजॉन फ्लिपकार्ट वाले सर्विसेज नहीं देते थे, बट आज ऐसा हो गया है कि जगह जगह पर मैकडोनल्ड्स, बर्गर किंग, ये सब सारी चीजें खुली हुई है। उसके बाद क्या आता है, जो पहले के political parties थे, बीएसपी कह लो, एसपी कह लो, उन्होंने एक लॉ पास किया था। उस, वो लॉ कौन सा था? Uttar Pradesh minister salaries allowance and miscellaneous act 1981। इसमें क्या होता है, इसमें यह होता था कि जो टैक्स होता है ना, टैक्स वो मिनिस्टर लोग नहीं देंगे। तो भाई अब मिनिस्टर के बदले टैक्स कौन देगा? तो आम जनता है वो देगी। आपके और मेरे पैसे, हम लोग जो टैक्स दे रहे हैं वो टैक्स इन मिनिस्टर्स की स-, अ, इन, इन मिनिस्टर्स का जो हिस्सा बनता है टैक्स में, उसको भी हम लोग पे करेंगे।
ये कितनी, मतलब ये कैसी बातें हैं। बट योगी जी जब आए तो उन्होंने ये बोला कि भाई जब कैबिनेट सेक्रेटरी टैक्स दे सकता है, जब एक आम जनता टैक्स दे सकती है, जब एक बिजनेसमैन टैक्स दे सकता है, एक दुकान वाला आदमी टैक्स दे सकता है, तो ये मिनिस्टर्स क्यों नहीं टैक्स देते। उन्होंने इस एक्ट को ही रिपील कर दिया। ठीक है, योगी जी ने क्या किया, इस एक्ट को रिपील कर दिया। उसके बाद से क्या, योगी जी के आने के बाद से क्या हुआ, फिर ये सारे मिनिस्टर्स टैक्स देने लगे। एक और बात ये कही जाती है कि जब एक सीएम को गाड़ियां, गाड़ी मिलती है, ठीक है, तो मर्सिडीज बेंज मिलने वाली थी इनको, yogi adityanath को, yogi adityanath ने मना कर दिया, बोला कि नहीं जब पिछले सीएम की है ही तो हम उसको यूज कर लेंगे। इससे क्या हुआ कि शहर का कम से कम पांच से छह करोड़ का खर्चा बचा और बुलेट प्रूफिंग का अलग जो दस पंद्रह करोड़ का जो खर्चा, दस करोड़ के आसपास का जो खर्चा होता है वो बचा। कुल मिलाकर के गार्ड वार्ड वो पूरा जो गाड़ी को जब आप बुलेट प्रूफिंग के बाद भी बहुत सारी चीजें होती है, वो पूरा खर्चा बचा। जब मायावती थी तो उन्होंने एक गाड़ी अलग से ली थी, अखिलेश यादव जी ने दो गाड़ियां ली थी, एक अपने लिए और एक अपने फादर के लिए। तो ये सब सारी चीजें योगी जी, जब योगी जी ने ये सब कर, ये सब करने लगे तो यूपी की जनता को एक अलग, एक अलग सा मतलब क्या उसको बोलते हैं, एक अलग गवर्नेंस दिखा। उनको ये लगा कि अब जो गवर्नेंस सिस्टम बन रहा है वो पीपल सेंट्रिक बन रहा है और Uttar Pradesh चेंज होने लगा। उसके बाद देखो होता क्या है, ये 62 माफिया की आइडेंटिफिकेशन मैंने आपको बताई थी कि योगी जी ने लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए इसको बताया। इवन कि ऐसा क्या होता है कि एक यूएई में, यूएई में क्या हुआ था, इमरजेंसी रिस्पॉन्स कैटेगरी का एक कंपटीशन हुआ था जिसमें Uttar Pradesh पुलिस तीसरे स्थान पर आई थी कि कौन, और ये सात से छह से सात मिनट का समय इन्होंने रिस्पॉन्स देने के लिए लिया था। सोचो एक जो ब्लिंकिट की डिलीवरी है उससे भी कम टाइम, दस मिनट होता है ना उसका, इसका छह से सात मिनट था। तो बेसिकली यहां पर इस तरीके से चीजें इंप्रूव हुई। उसके बाद देखो Uttar Pradesh एक टाइम पर ट्वेल्थ पोजीशन पर था, सत्रह अठारह के, सॉरी इस सत्रह अठारह के पहले, सत्रह अठारह के बाद क्या हुआ, वो जंप करके सेकंड पोजीशन पर आ गया। तो ये इकोनॉमिक रिफॉर्म का भी एक सबसेट इसको माना जा सकता है कि कहां ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में तुम टेन ट्वेल्व पे थे, अब कहां पर आ गए हो, सीधा सेकंड पर आ गए हो। अब यहां पर देखो ये जो तेरह एक्सप्रेसवे की बात की गई है, ये, आ, ये जो तेरह एक्सप्रेसवे की बात की गई है, ये पहले सत्तर साल पहले एक था, अब ये कहां पर पहुंच गया, ये तेरह पर पहुंच गया है। उसके बाद भी देखो होता क्या है, कई सारे एयरपोर्ट्स को बनाया जा रहा है, जो एयरपोर्ट्स मतलब फंक्शनल एयरपोर्ट्स करीब करीब चौदह पंद्रह के आसपास है, और नॉन फंक्शनल एयरपोर्ट अगर जो अभी जो अंडर डेवलपमेंट है उसको अगर मिला दोगे तो वो कम से कम तो बीस इक्कीस पहुंच जा रहा है। अब उसके बाद भी देखो क्या होता है, ये जो एयरपोर्ट की जो संख्या थी ये योगी जी के पहले ओनली टू थी, अब ये बढ़ गई है। और दूसरी चीज क्या होती है, देखो है क्या एक्चुअली, योगी जी भी उसी आइडियोलॉजी के हैं जहां के हमारे सेंटर पे रूलिंग पार्टी है। योगी जी और मोदी जी का जो अलाइनमेंट है, फिलोसॉफी का जो आइडियोलॉजी का, वो काफी ज्यादा है। इस वजह से क्या होता है, एक सीएम और पीएम में जब ये कोऑर्डिनेशन बैठ जाता है ना, तो वो स्टेट को फायदा करता है। इसी को हम लोग डबल इंजन की सरकार बोलते हैं। और होता क्या है, जो मोदी जी सोच रहे हैं, जो योगी जी सोच रहे हैं, अगर वो एक लाइन में होता है तो उसका इंप्लीमेंटेशन भी काफी अच्छे से होता है। और ये देखो सामने उसका रिजल्ट है कि उन्नीस हज़ार एक सौ पचास करोड़ का फाउंडेशन स्टोन रखा गया है मल्टीपल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए, कहां पे? वाराणसी में। तो आज का एनालिसिस आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये एनालिसिस अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए। अब तक बने रहने के लिए धन्यवाद।